नमस्कार दोस्तों, मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ man formal shirt photo suit editor के बारे में बात करने वाला हूँ। यह ऐप्स बहुत ही बढ़िया ऐप्स है। चलिए इस ऐप्स के बारे में आपको बढ़िया से जानकारी देते हैं कैसे आपको इसे यूज करना होगा। सीधा आप प्ले स्टोर में जाइएगा, वहाँ पर लिखेगा man formal shirt photo editor, ठीक है। देखिए ये पहले नंबर पर है, मैंने इसे पहले ही इंस्टॉल कर लिया है तो ओपन दिखा रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मैं इसको अब ओपन करके बढ़िया से आपको बताता हूँ कैसे आप इसमें शर्ट और पैंट अपने फ़ोटो फ़ोटो पर लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपका फ़ोटो है उस पर कैसे आप लगा सकते हैं। देखिए मैंने ओपन कर दिया है इस ऐप्स को, ठीक है। तो मुझे कौन सा शर्ट चाहिए, तो ये वाला, ठीक है। ये वाला आपसे बहुत अच्छा हमको मतलब ये जो शर्ट है ये बहुत अच्छा लग रहा है, तो मैं इसी पर मैं अभी फ़ोटो लगाऊंगा, ठीक है, अपना। तो फ़ोटो खींच कर भी लगा सकते हैं। तो मैं अभी यहाँ जा रहा हूँ गैलरी में, ठीक है। सीधा मैं गैलरी में से एक फ़ोटो लेता हूँ, वहाँ से उस फ़ोटो को लेकर मैं इस वाले फ़ोटो पे जो मैं सूट लगाया हूँ अभी इसी वाले पे लगाऊंगा। देखिए कैसे लगाता हूँ, आप जब देखेंगे तभी आपको अच्छे से पता लगेगा, ठीक है दोस्तों। तो मैं चुन लेता हूँ ये नीचे वाला जो मेरा है, इसी को मैंने सेलेक्ट कर लिया फ़ोटो को। <clears throat> तो इसको आप क्रप्ट कर लीजिएगा, क्रप। तो मैं इतना कर ले हूँ, काट ले रहा हूँ, ठीक है, मुझे इतना ही आवश्यकता है, ठीक है। तो ये वाला जो शर्ट वाला है, जो मतलब ये सूट जो है शर्ट, तो ये मुझे मतलब पसंद नहीं है, तो मैं ये वाला जो नीला में है इसको मैं ले ले रहा हूँ। तो देखिए अपने फ़ोटो को कैसे आपको सेट करना है, सेम मतलब बराबर से सेट करना है गले को, ठीक है। गले में कोई डिफरेंस ज़्यादा करेंगे, फ़र्क ज़्यादा करेंगे तो वो गड़बड़ आ जाएगा, ठीक है। बढ़िया से आप अपने अनुसार जैसा आपको अच्छा लगता है वैसे सेट कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए मैंने सेट कर दिया है, ठीक है। तो जो पीछे का आ, मतलब है उसे आपको काटना है, ठीक है। तो यहाँ प्रोसेस पे करके यहाँ पर पीछे आप इसे काट लीजिएगा बढ़िया से, ठीक है। तो देखिए मैं अच्छे से काट रहा हूँ, आप भी काट लीजिएगा, ठीक है। आप इस ऐप्स को जब यूज़ करेंगे तो आपको सब सेटिंग पता लग जाएगा धीरे धीरे, ठीक है। कुछ ज़्यादा इसमें सेटिंग नहीं है, ऐसे धीरे धीरे आप काट लीजिएगा, ठीक है। जो दोस्तों आपके पीछे का जो कलर होगा, जैसे मान लीजिए वो एक कलर हो, जैसे कि ज़्यादा कलर वाइज रहेगा तो वो काटने में आपको परेशानी होगी पीछे का, ठीक है। तो इसलिए एक ही कलर का पीछे का हो तो वो जल्दी से कट जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ तक कट गया है। अब इरेज में ले लेते हैं। इरेज में आप देखिए ऐसे काट सकते हैं बढ़िया से, ठीक है। जो बाकी का है अच्छे से काटिएगा, आराम से दिमाग लगा कर काटिएगा, नहीं तो जल्दबाजी करेंगे तो हाथ हिलेगा तो इधर उधर आपका और भी ज़्यादा कट सकता है, ठीक है। तो आराम से काटिएगा। देखिए अभी कुछ समय में कट जाएगा, आराम से कटिएगा क्योंकि फ़ोटो आप एडिट कर रहे हैं, ठीक है, तो टाइम तो लगेगा ही, ठीक है। मगर जब आप इसे एडिट कर लेंगे तो बहुत अच्छा मतलब दिखेगा, ठीक है। फ़ोटो आप देख ही रहे हैं। और इसमें कई सब समय कई आपके सूट शर्ट हैं, और जो भी आपको मतलब पैंट शर्ट अच्छा लग रहा है और भी कुछ अच्छा लग रहा है, जो भी उसमें आप पहनना चाहते हैं वो आप पहन सकते हैं, ठीक है, अपने अनुसार।
दोस्तों अगर आपको मान लीजिए कोई और फ़ोटो मतलब एडिट करना है तो उसे आप गैलरी में जाके फिर से दोबारा मतलब इंटर करके आप उसे एडिट कर सकते हैं और कोई भी शर्ट आप पहना सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगता है, ठीक है। तो मैं मैं आपको बताने के लिए मैं ये काट रहा हूँ जल्दी जल्दी, ठीक है, ताकि आपको जल्दी से बता दूँ। आप अपने अनुसार और भी इससे बेहतर आप अच्छे से अच्छा काट सकते हैं और बना सकते हैं, ठीक है। इसमें बढ़िया सेटिंग दिया है, कोई भी ऐसा सेटिंग नहीं है कि आप यूज नहीं कर सकेंगे, सब सेटिंग नॉर्मल है, आप बहुत बढ़िया से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये इरेज जो है दोस्तों, ये बढ़िया से आप इरेज को छोटा भी कर सकते हैं, बड़ा भी आप कर सकते हैं, ठीक है। नीचे आप देख लीजिए लाइन में लिखा है, लाइन में बनाया गया है, छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों कटने ही वाला है, बस थोड़ा सा और बाकी है, बस हो गया है। इसे छोटा करके आप मान लीजिए कहीं और कोने वोने में काटना है तो छोटा करके आप काट सकते हैं, ठीक है। उसे देखिए मैं छोटा में छोटा करके उसे काट दे रहा हूँ। वहाँ पर थोड़ा सा बचा था बैकग्राउंड का जो फ़ोटो था बैकग्राउंड का, तो मैं इसे बराबर कर ले रहा हूँ बढ़िया से। मगर दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया ऐप्स है। मान लीजिए अगर आपके पास सूट और शर्ट प्रेजेंट में नहीं है और आप किसी को दिखाना चाहते हैं, अपना अच्छा फ़ोटो अपना अच्छा पहनावा दिखाना चाहते हैं, तो इस ऐप्स का प्रयोग करके बढ़िया से आप पैंट शर्ट, बहुत से पैंट शर्ट हैं, जीन्स हैं, उनको आप अपने फ़ोटो में यूज कर सकते हैं, बढ़िया से बढ़िया आपको आप दिखेंगे, ठीक है। तो वेट करिए दोस्तों, बस होने वाला ही है, ठीक है। मैजिक जो लिखा है दोस्तों, ये मैजिक पे आप लगा कर एक बार क्लिक करेंगे तो सब कट जाएगा बैकग्राउंड पीछे का, ठीक है। तो देखिए मैजिक लगा कर मैं जहाँ बाकी है थोड़ा थोड़ा काट रहा हूँ, ठीक है। और ऊपर नेक्स्ट लिखा गया है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आगे बढ़ेगा, ठीक है। और आगे बढ़ने के बाद आप अपने फ़ोटो में बैकग्राउंड लगा सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है। बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा है इसमें, आप उसे जो भी आप अच्छा लगता है उसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो बस ये हो गया है दोस्तों। अब मैं सीधा नेक्स्ट अभी दाबूंगा और आगे बढ़ूंगा, तो हो गया। और यहाँ पे दोस्तों देखिए मैं बैकग्राउंड लेता हूँ, यहाँ पे देखिए कई सारे बैकग्राउंड है, जो भी आपको अच्छा लगता है पीछे आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो मुझे ये अच्छा लग रहा है, ठीक है, मैं अभी और लगा कर दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। आपको ये नहीं अच्छा लगता है तो दूसरा भी ले लीजिएगा, वो तो आपके ऊपर है, ठीक है। अभी दोस्तों मैं दूसरा ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों कलर भी आप लगा सकते हैं, पीछे बहुत से कलर हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है लगा सकते हैं। तो अगर वो नहीं अच्छा लगता है तो बैकग्राउंड ही पीछे जो है वही लगा लीजिए, बहुत बैकग्राउंड है लगाने के लिए, ठीक है। तो ये वाला और भी बेहतरीन लग रहा है बैकग्राउंड मुझे, ठीक है। तो मैं इसे रहने दे रहा हूँ, ठीक है, और आगे बढ़ता हूँ। दोस्तों ऊपर सेव लिखा, सेव करके आप डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिएगा, ये आपकी गैलरी में फ़ोटो पहुंच जाएगा, ठीक है। गैलरी में दोस्तों जाने के बाद वहां पर थोड़ा सा आप अपने फ़ोटो को क्लियर कर लीजिएगा, थोड़ा चेहरे पे चमक कर लीजिएगा और भी फ़ोटो क्लियर और सुंदर दिखने लगेगा, ठीक है। तो अभी मैं गैलरी में जा रहा हूँ।
तो देखिए दोस्तों ये लास्ट में आया है, ठीक है। तो मैं इसे अभी थोड़ा सा क्लीन करूँगा, ठीक है। देखिए क्लीन नहीं है तो मैं यहाँ पर एडिट पर क्लिक करके इसे थोड़ा क्लीन कर ले रहा हूँ, ठीक है, ताकि और भी फ़ोटो बढ़िया दिखे, चेहरे पे चमक आए, ठीक है। यहाँ पर जो क्लीन का ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करके मैं थोड़ा चमक बढ़ा दे रहा हूँ। देखिए आप भी ऐसे चमक बढ़ा लीजिएगा, अच्छा दिखेगा आपका फ़ोटो। जैसा आपको अच्छा लगता है उतना आप कम बेसी करके ब्राइटनेस अपने चेहरे पे चमक ला लीजिएगा, जैसा आपको अच्छा दिखे, ठीक है। तो दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कि ये हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है। यहाँ नीचे डन लिखा है, डन कर लीजिएगा और उसके बाद ये फिर फ़ोटो आपकी गैलरी में पहुँच जाएगा। आप किसी को भी सेंड करके अपना फ़ोटो दिखा सकते हैं, आपका फ़ोटो बहुत बढ़िया दिखेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।